सब्सक्राइब करें इंडिया ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले पाने के लिए बॉलिवूर्ट की सुपरस्टार एप्ट्रस काट्रीना कैफ इस समय फिल्म भारत के अलावा एक और खबर को लेकर चर्चा में चल रही है दरसल उनका नाम साथ सिनिमा के सुपरस्टार महिश बाबू की फिल्म के साथ जोड़ा जा रहा है लेकिन इस पर कट्रीना कैफ का बयान सामने आया है जिसने काफे कुछ साफ कर दिया है और उनका कहना है कि ये सब अफवा है मैं ऐसी फिल्म के बारे में नहीं जानती हूँ और नहीं फिल्म साइन की है उनका कहना था कि अभी सिल्फ मेरे पास भारत है और भारत के बाद मेरे पास कोई दूसरे फिल्म नहीं है इस बात से ये तो साफ हो गया है कि महेश बावू के साथ कच्रीना कैफ की फिल्म की खबर एक अफवा के सिवाए कुछ नहीं थी गोर तलब है कि खबर आई थी कि कच्रीना कैफ भारत के बाद महेश बावू के साथ एक तेलगू फिल्म में धमाल मचाती हुई नजर आएंगी कच्रीना कैफ इस समय भारत को लेकर काफी ज्यादा बिजी है और इसकी शूटिंग पूरी करने में लगी हुई है फिल्म का ट्रेलर आने वाला है जिसमें उनका लुक देखने के लिए सबी लोग काफी ज्यादा इंपजार कर रही हैं लेकिन उनका लुक पहले ही सामने आ चुका है इस फिल्म को अली अबास जफर में देशित कर रही है और फिल्म इसी साल इद के मौके पर रिलीज होने वाली है अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो इससे लाइक करें और अपने व्यूजर में कमेंट करके जरूर बताएं इंडिया स्वैंडिंग नीउस के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग नीउस के लिए